Bachedani के ऊपर तो मैंने वीडियोस बनाए हैं, लेकिन फिर भी मेरे कुछ ऐसे सब्सक्राइबर हैं जिनको कुछ कन्फ्यूज़न है, तो उनके कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए आज ये मैं वीडियो बना रही हूँ। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ ध्यान से ज़रूर सुनिएगा कि आपको किस टाइम पे रिलेशन में आना चाहिए जिससे कि आपकी प्रेगनेंसी रुकने के 110% चांसेस बनते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे स्वागत है। तो ये जो Bachedani है इसका इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस क्यों होता है? तो इसका इम्पोर्टेंस तीन सूरतों में देखा जाता है। पहला तो जब महिला का शरीर जब पूरी तरह से तैयार हो जाता है, जिस टाइम पे वो मेंस्ट्रुएट करे, यानी कि जब उनका पीरियड स्टार्ट हो जाता है, तो जो पीरियड का ब्लड है वो शरीर से बाहर निकलने के लिए जो आपके सर्विक्स होती है, यानी कि Bachedani का जो मुंह होता है उसका थोड़ा सा खुला होना ज़रूरी है, क्योंकि उसके बाद से ही उनके पीरियड का ब्लड आउट होता है। वहीं पर अगर मैं दूसरे केस की बात करूं तो जब आपके शरीर से जब बच्चे की डिलीवरी होती है, यानी कि एग्जैक्टली नौ महीने के एकदम अंतिम, यानी कि आपके लेबर के टाइम पे ये सर्विक्स का माउथ खुला होता है और ये खुला होता है कम से कम 10 सेंटीमीटर ताकि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। तो बच्चे की डिलीवरी के लिए भी ये सर्विक्स का माउथ उस टाइम पे खुलता है और ये खुलना भी ज़रूरी है क्योंकि बच्चे को इस दुनिया में बाहर आना है। और तीसरी सूरत तब होती है कि जब आपके Bachedani का मुँह आपके महीने के बीच में, यानी कि कुछ एक खास दिन होता है जिस टाइम पे ये खुलता है और उसी टाइम पे अगर आप मेल के साथ कांटेक्ट में रहती हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस बनते हैं। वो होता तो होता क्यों है? देखिए, जब अगर Bachedani का मुंह जब खुलता है उस टाइम पे उनको जो मेल के सेल्स होते हैं उनको एक रास्ता मिल जाता है ताकि वो जल्दी से जल्दी फीमेल बॉडी पार्ट के अंदर जाके उनके ट्यूब्स तक पहुंच के एग को फर्टिलाइज कर दें। तो इसलिए भी इसका खुलना ज़रूरी होता है। अब रहा सवाल कि महीने के दिनों में वो कौन से ऐसे खास दिन होते हैं जिस समय Bachedani का मुंह ओपन होता है और ये खुलता है, यानी तब आपको उस टाइम पे रिलेशन में रहना चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि महिला की जो भी साइकिल होती है, मान लीजिए कि 28 से 30 दिन की साइकिल है, 35 दिन की साइकिल है, 45 दिन की साइकिल है, तो आपको पहले अपनी साइकिल को नोटिस करना है। उसके बीच का जो समय होता है, मान लीजिए कि 28 दिन आपका एक नॉर्मल साइकिल है, उससे आप अगर 14 दिन पहले की अगर मैं बात करूं तो आपको एक बीच का पॉइंट मिलेगा फोर्टीन्थ डे, उस टाइम पे आपके Bachedani का मुंह पूरी तरह से खुला होता है। जिस टाइम पे अगर आप कांटेक्ट में रहती हैं तो जो मेल के सेल्स है वो अंदर आके एग को फर्टिलाइज कर देते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि एग्जैक्टली उसी दिन आपके Bachedani का मुंह खुलता है, उस दिन पूरी तरह से खुलता है। लेकिन अगर थोड़ी-थोड़ी खुलने की अगर बात की जाए तो उसके दो दिन पहले और उसके दो दिन बाद तक भी ये ओपन रहती हैं। तो अगर आप ओव्यूलेशन का डे, जिस समय महिला के शरीर से अंडा रिलीज होता है, उस टाइम पे ये खुलना शुरू होता है। लेकिन उसके दो दिन पहले से कुछ ऐसे लक्षण आपको दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि आपके कुछ डिस्चार्जेस जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। वो डिस्चार्ज में अगर हल्का सा लसलसापन है, थोड़ा चिपचिपाहट है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके Bachedani का मुंह हल्का हल्का सा खुल गया है।
तो जिस दिन भी आपके शरीर से अंडा रिलीज़ होता है उसके दो दिन पहले और उसके दो दिन बाद तक भी आपको ज़रूर ट्राई करते रहना चाहिए। इससे कि जब भी अगर Bachedani ka muh ओपन थोड़ा सा भी होगा, बहुत ही कम होता है, कुछ एम एम में होता है, उतना आपके मेल के सेल्स के लिए एनफ होता है जो कि एग तक पहुंच के उसे फर्टिलाइज कर दें। तो आपको आपके ओव्यूलेशन डे के दो तीन दिन पहले से लेके दो तीन दिन बाद तक भी आपको रिलेशन ज़रूर मेंटेन करना है। अगर आपके मन में ये कन्फ्यूज़न आता है कि अंडा कब रिलीज़ होता है, तो अंडा रिलीज़ कब होता है, उसकी एक खास दिन कौन सी होती है, उसको जानने के लिए मैंने एंड स्क्रीन पे एक वीडियो की लिंक लगा दी है। आप जाके ज़रूर देख लीजिएगा कि उस समय आपके शरीर में क्या-क्या ऐसे बदलाव होते हैं जिस समय आप समझ जाइएगा कि इस समय अंडा रिलीज़ हुआ है और उसके बारह से चौबीस घंटे के अंदर ही अंदर आपको रिलेशन में ज़रूर आना है। हालांकि चौबीस घंटे तो बहुत ज़्यादा लंबा समय है, लेकिन अगर बारह घंटे के अंदर अंदर अगर आप रिलेशन में रहते हैं तो आपके कंसीव होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो रिक्वेस्ट यही कर रही हूँ कि चैनल के कंटेंट देखिए, कंटेंट अगर आपको अच्छे लगते हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दें। Thank you so much for watching Twins My World.